नमस्कार, मैं advocate_naresh_kudal आपका स्वागत करता हूँ अपने चैनल vidhan ka gyan पर। दोस्तों, हमारे देश में उपभोक्ताओं के लिए स्पेसिफिकली कानून सबसे पहले 1986 में लाया गया था, जिसके अंतर्गत हर जिला मुख्यालय पर उपभोक्ता फोरम की स्थापना की गई थी। आम भाषा में इनको कंज्यूमर कोर्ट्स भी कहते हैं। लेकिन समय के साथ साथ परिस्थितियाँ बदली और परिस्थितियों के साथ साथ कानून में भी बदलाव की ज़रूरत महसूस होने लगी, इसलिए नया उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 प्रभाव में आया और अब ये एक्ट पूरे भारत में पूरी तरह से लागू हो चुका है। आज के वीडियो में हम इसी नए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के बारे में बात करने वाले हैं। लेकिन यदि आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि नए आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 को हम दो पार्ट में समझेंगे, जिसमें से पहले पार्ट में यानी आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि उपभोक्ता कौन है, उपभोक्ता के अधिकार क्या-क्या हैं और कौन सी शिकायतें उपभोक्ता आयोग के सामने पेश की जा सकेगी। और दूसरे पार्ट में हम बात करेंगे कि उपभोक्ता शिकायतें कहाँ पेश की जाएंगी, कैसे पेश की जाएंगी और शिकायतें पेश करने के बाद में आयोग के द्वारा इसमें प्रक्रिया क्या अपनाई जाएगी। सबसे पहले बात करें कि अधिनियम के अनुसार उपभोक्ता कौन है। उपभोक्ता की परिभाषा सेक्शन 2 में दी गई है, जिसके अनुसार कोई भी व्यक्ति जो कोई माल खरीदता है या सेवा प्राप्त करता है या फिर किसी माल या सेवा को भविष्य में प्राप्त करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट करता है, ऐसा व्यक्ति उपभोक्ता कहलाता है। लेकिन ये माल और सेवा प्रतिफल के बदले होनी चाहिए। इस परिभाषा में प्रतिफल का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, क्योंकि कोई भी कॉन्ट्रैक्ट या ट्रांजैक्शन जो बिना प्रतिफल के किया जाता है, यानी कि यदि आप कोई वस्तु या सेवा फ्री में प्राप्त कर रहे हैं तो आप उपभोक्ता शब्द के अंतर्गत नहीं आएंगे और उस माल या सेवा के संबंध में आप उपभोक्ता आयोग के समक्ष शिकायत भी पेश नहीं कर सकते। प्रतिफल के बारे में इसके अलावा भी एक ज़रूरी बात है कि प्रतिफल का केवल होना ज़रूरी है, ये ज़रूरी नहीं है कि सारे प्रतिफल का भुगतान पहले ही किया गया हो। प्रतिफल का भुगतान पहले भी किया जा सकता है, वस्तु या सेवा प्राप्त करने के समय भी किया जा सकता है और बाद में भुगतान करने के लिए वायदा भी किया जा सकता है। और ऐसे उपभोक्ता भी इसके अंतर्गत आते हैं जिन्होंने कुछ भाग का पेमेंट पहले कर दिया है और कुछ भाग का पेमेंट भविष्य में करने के लिए वादा किया है। और जो लोग किस्तों में सामान खरीदते हैं या किस्तों में कोई सेवा प्राप्त करते हैं, वो लोग भी उपभोक्ता की परिभाषा के अंतर्गत आते हैं। मतलब प्रतिफल का केवल होना जरूरी है, प्रतिफल किस मोड में दिया जा रहा है और किस प्रकार से दिया जा रहा है ये इम्पोर्टेंट नहीं है।
नए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम में ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों टाइप के ट्रांजैक्शंस को शामिल किया गया है, क्योंकि जब 1986 में पहली बार अधिनियम बना था उस समय ऑनलाइन ट्रांजैक्शन या ऑनलाइन शॉपिंग जैसा कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था, लेकिन नए अधिनियम में इस टाइप के ट्रांजैक्शंस को भी शामिल करना ज़रूरी था, इसलिए नए अधिनियम में ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस को भी शामिल करते हुए प्रावधान बनाए गए हैं। इसके बाद हम बात करते हैं कि उपभोक्ता के मुख्य अधिकार कौन-कौन से हैं। सबसे पहले जो भी माल उपभोक्ता खरीदता है उसकी मात्रा, गुणवत्ता, शुद्धता और कीमत के बारे में जानकारी सूचना प्राप्त करने का हर उपभोक्ता का अधिकार होता है। और यदि वही माल डेंजरियस हो या डेंजरियस हो सकता हो तो उपभोक्ता का ये भी अधिकार है कि उसके बारे में जानकारी प्राप्त करे। और ये केवल उपभोक्ता का अधिकार ही नहीं बल्कि बेचने वाले का दायित्व भी है कि वो ऐसे डेंजर के बारे में उस उपभोक्ता को सूचित करे। किसी भी उपभोक्ता का दूसरा अधिकार है उपभोक्ता आयोग में सुने जाने का अधिकार। उपभोक्ता आयोग बनाए ही इसलिए गए हैं कि उपभोक्ताओं की शिकायतें सुनी जा सके, इसलिए हर उपभोक्ता के अधिकार है कि यदि उसके साथ कोई चीटिंग होती है तो वो उपभोक्ता आयोग के सामने शिकायत पेश कर सकता है और उसे ऐसी शिकायत पेश करने पर सुना जाएगा। 2019 के अधिनियम में एक अधिकार नया जोड़ा गया है जो है जागरूकता का अधिकार। हर उपभोक्ता को ये अधिकार दिया गया है कि उसे उसके द्वारा खरीद की किए जाने वाले माल, उत्पाद या सेवा के बारे में जागरूक किया जाए। अब हम बात करते हैं कि कौन-कौन सी शिकायतें उपभोक्ता आयोग के सामने पेश की जा सकेगी। सबसे पहले यदि कोई भी व्यापारी या सेवा प्रदाता कोई अनुचित व्यापार व्यवहार करता है, यानी कि ऐसा कोई काम करता है जो उस व्यापार की प्रथा के हिसाब से या कानून के हिसाब से उसे नहीं करना चाहिए, तो वो उपभोक्ता उपभोक्ता आयोग के सामने शिकायत पेश कर सकता है। कोई भी व्यक्ति जिसे खरीद किया गया माल या प्राप्त की गई सेवा त्रुटिपूर्ण प्राप्त हुई है, यानी कि सेवा या माल में कोई न कोई कमी रह गई है, तो भी इसके बारे में आयोग में शिकायत की जा सकेगी। अगर कोई व्यक्ति किसी माल या सेवा को भाड़े पर लेता है और वो माल या सेवा इस टाइप का नहीं है कि भाड़े पर लिए जाने का उद्देश्य उससे पूरा हो सके, यानी उसमें भी कोई त्रुटि है, तो इस टाइप की शिकायतें भी उपभोक्ता आयोग के सामने पेश की जा सकती हैं। कोई भी ऐसा माल या सेवा जो उपभोक्ता के लिए डेंजरस हो सकता है, लेकिन ऐसे डेंजर की सूचना माल बेचने वाले या सेवा प्रदान करने वाले व्यक्ति के द्वारा उपभोक्ता को नहीं दी जाती है और इस कारण से उस उपभोक्ता को कोई नुकसान हो जाता है, तो ऐसे मामले में भी शिकायत उपभोक्ता आयोग के सामने पेश की जा सकती है। इसके बाद कोई भी उपभोक्ता किसी सामान या सेवा की कीमत के बारे में भी उपभोक्ता आयोग में शिकायत पेश कर सकता है।
क्योंकि कोई भी व्यापारी या सेवा प्रदाता किसी भी वस्तु या सेवा के उचित मूल्य से ज़्यादा वसूल नहीं कर सकता। अब उचित मूल्य क्या है, इसके बारे में अलग-अलग चार टाइप के परिप्रेक्ष्य हैं। सबसे पहले तो यदि किसी माल की पैकेजिंग पर ही उसका अधिकतम खुदरा मूल्य अंकित किया गया हो तो वो अधिकतम खुदरा मूल्य ही उसका उचित मूल्य भी माना जाता है और ऐसे मूल्य से ज़्यादा कोई व्यापारी वसूल नहीं कर सकता। दूसरी कैटेगरी में आते हैं, यदि किसी माल या सेवा की कीमत सरकार के द्वारा किसी कानून से निर्धारित कर दी गई है तो ऐसे कानून में निर्धारित की गई कीमत से भी ज़्यादा वसूल नहीं की जा सकती है और अगर ज़्यादा वसूल की गई है तो ऐसा उपभोक्ता भी शिकायत उपभोक्ता आयोग के सामने पेश कर सकता है। तीसरी वे वस्तुएं आती हैं जिनके बारे में कोई कानून के द्वारा या सरकार के द्वारा ये निर्धारित कर दिया गया है कि ऐसी वस्तुओं को सूची में दिखाया जाएगा और सूची में वस्तु के सामने उसकी कीमत भी अंकित की जाएगी, तो ऐसी दिखाई गई कीमत से ज़्यादा भी वसूल नहीं की जा सकती। इसका उदाहरण है शराब के ठेके, क्योंकि शराब के ठेकों के बारे में ये प्रोविज़न होता है कि शराब के ठेके पर मिलने वाली हर शराब को सूची के रूप में दिखाया जाता है और शराब के नाम के आगे उसकी कीमत भी दिखाई जाती है। और यदि कोई शराब के ठेके वाला व्यक्ति उस दिखाई गई कीमत से ज़्यादा वसूल करता है तो उसकी शिकायत उपभोक्ता आयोग के सामने पेश की जा सकती है। और चौथा होता है जो मूल्य सेवा प्रदाता या व्यापारी और उपभोक्ता के बीच में तय कर लिया गया है, तो ऐसी तय की गई कीमत से भी अधिक वसूल नहीं किया जा सकता। और अगर कोई व्यापारी तय कीमत से ज़्यादा वसूल करता है तो उसकी शिकायत उपभोक्ता आयोग के सामने पेश की जा सकती है। दोस्तों, अगले भाग में हम बात करेंगे कि उपभोक्ता आयोग के समक्ष शिकायत कैसे पेश की जाएगी, उपभोक्ता आयोग का क्षेत्राधिकार किस प्रकार से तय होगा और शिकायत प्राप्त होने के बाद में उपभोक्ता आयोग के द्वारा कार्यवाही क्या की जाएगी। इसके अलावा भी आपके कोई सवाल हों या आप मुझसे अपने किसी मामले में परामर्श करना चाहते हों तो स्क्रीन पर ऊपर दिखाए गए नंबरों पर फ़ोन करके या WhatsApp करके कॉल बुक करवा सकते हैं। ऐसे ही लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।